10 मई 2023 कलेक्टर चंदन कुमार ने आज सुबह ओपीडी के समय जिला हॉस्पिटल में पहुंचकर व्यवस्थाओं का जायजा लेते हुए पूरे हॉस्पिटल का निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने भर्ती हुए मरीजों एवं चेकअप करने आए मरीजों से बातचीत कर उनका हाल चाल जाना। भर्ती हुए मरीज ग्राम डमरू निवासी पंद्रह वर्षीय बालिका मीनाक्षी से कलेक्टर ने पूछा कि कब से भर्ती हुए एवं खाना मिलता है कि नहीं, जिस पर उसने जवाब देते हुए बताया कि तीन दिनों से भर्ती हूँ, मेरा कान का ऑपरेशन हुआ है, समय पर खाना मिलता है। इसी तरह ग्राम पहंदा से आए मरीज शकुंतला वर्मा अपने बेटे को एनीमिया के चलते भर्ती किया है। कलेक्टर ने मरीज के परिजनों से पूछा कि यहाँ व्यवस्था ठीक है, डॉक्टर आते हैं चेकअप करने की नहीं, जिस पर वर्मा ने बताया कि समय समय से डॉक्टर भी नियमित रूप से निरीक्षण करने आते हैं और हम लोगों को हॉस्पिटल में नियमित रूप से भोजन मिलता है। निरीक्षण के दौरान उल्टी दस्त के मरीज भी मिले, जिस पर कलेक्टर ने सभी डॉक्टरों को सतर्क रहने के निर्देश दिए हैं। इसके साथ ही सीएचएमओ को सभी स्वास्थ्य केंद्रों में आवश्यक दवाइयां उपलब्ध कराने एवं निचले के अमले को सक्रिय करने के निर्देश दिए हैं। कलेक्टर ने इस दौरान ओपीडी, मेडिकल स्टोर, आपातकालीन ward, male ward, AYUSH wing store, physiotherapy, नेत्र वार्ड, हमर lab, blood bank, RTPCR lab, MCH सहित अन्य कक्षों का भी मुआयना किया। उन्होंने हॉस्पिटल में संचालित डायलिसिस यूनिट पर सीटी स्कैन मशीन का भी अवलोकन किया।